Karsanbhai Patel. डिटर्जेंट का ज़िक्र होते ही बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों की तस्वीरें आँखों के आगे घूम जाती हैं। भले ही Nirma आज फैक्ट्री में बनता है, लेकिन इसकी शुरुआत एक घर के पिछवाड़े से हुई थी। Nirma केवल एक प्रोडक्ट नहीं है, बल्कि मिसाल है एक पिता के अपनी बेटी के लिए प्यार की, और उस पिता का नाम है Karsanbhai Patel. Karsanbhai Patel का जन्म 1945 में गुजरात के मेहसाणा के एक किसान परिवार में हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती शिक्षा मेहसाणा के ही एक स्थानीय स्कूल से पूरी की और केमिस्ट्री में बीएससी किया। इसके बाद करशन भाई करना तो बिजनेस चाहते थे, लेकिन परिवार की स्थिति ऐसी नहीं थी कि वह खुद का कोई काम शुरू कर सकें, इसलिए वह अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद न्यू कॉटन मिल्स अहमदाबाद में लैब टेक्नीशियन बन गए। कुछ समय बाद उन्हें गुजरात सरकार के खनन और भूविज्ञान विभाग में सरकारी नौकरी मिल गई। फिर हुआ एक हादसा। सरकारी नौकरी करते करते करशन भाई की ज़िंदगी कट रही थी। फिर एक हादसे ने उनकी ज़िंदगी बदल दी। स्कूल में पढ़ने वाले उनकी लाडली बेटी की एक हादसे में मौत हो गई। वह चाहते थे कि उनकी बेटी पढ़ लिख कर कुछ ऐसा करे कि पूरा देश उसे जाने, लेकिन उसकी मौत ने करशन भाई को अंदर तक तोड़ दिया। फिर एक सुबह करशन भाई की ज़िंदगी की एक नई सुबह बनकर आई। करशन भाई की बेटी का नाम निरुपमा था, लेकिन प्यार से सब उसे Nirma कहते थे। इसी नाम से करशन भाई ने वॉशिंग पाउडर बनाने का फैसला किया। उनका मकसद अपनी इस कोशिश से अपनी बेटी के नाम को हमेशा ज़िंदा रखना था। उन्नीस सौ उनहत्तर में की शुरुआत। उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्होंने इसकी शुरुआत की। वह अहमदाबाद में अपने घर के पीछे सोडा ऐश के साथ कुछ अन्य सामग्रियाँ मिलाकर वॉशिंग पाउडर बनाने की कोशिश करने लगे। एक दिन उनकी कोशिश कामयाब हुई और पीले रंग का डिटर्जेंट बनकर तैयार हो गया। यह phosphate free synthetic detergent powder था। उस वक्त भारत में आम लोगों के पास वॉशिंग पाउडर को लेकर ज़्यादा विकल्प नहीं थे। उस दौर में पूरे देश में हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड के ब्रांड सर्फ का डिटर्जेंट बाजार में एकाधिकार था। दाम ज़्यादा होने के कारण यह मध्यम वर्गीय और निम्न वर्गीय परिवार के पहुँच से बहुत दूर था। ऐसे में लोग साबुन का इस्तेमाल करते थे, जिससे हाथ खराब होने का डर रहता था। करसन भाई ने इस कमी को मौके की तरह भुनाया। काम से लौटकर वह घर घर जाकर अपना डिटर्जेंट Nirma बेचने लगे। वह अपनी साइकिल पर रखकर इसे घर घर बेचा करते थे। इतना ही नहीं, यह गारंटी भी देते थे अगर डिटर्जेंट पाउडर सही नहीं निकला तो पैसे वापस कर देंगे। यूँ बनाई अपनी जगह। Nirma उन दिनों सबसे सस्ता डिटर्जेंट था। सर्फ की कीमत जहाँ 10 से 15 रुपए प्रति किलो थी, वहीं करशन भाई केवल तीन रुपए प्रति किलो पर Nirma ऑफर करते थे। इसका नतीजा यह हुआ कि Nirma मध्यम वर्गीय और निम्न वर्गीय परिवारों में अपनी जगह बनाने में कामयाब होने लगा। Karsanbhai Patel का कार्यालय उनके घर से 15 किलोमीटर दूर था। कार्यालय जाते हुए वह साइकिल पर एक दिन में डिटर्जेंट के 15 से 20 पैकेट बेच लेते थे। अच्छी क्वालिटी और कम दाम ने इसे जल्द ही पॉपुलर कर दिया। तीन साल बाद छोड़ी नौकरी।
Karsanbhai Patel ने जब देखा कि उनका प्रोडक्ट लोगों के बीच अपनी जगह बना रहा है तो उन्होंने अपना पूरा वक्त अपने बिजनेस को देने का सोचा। Nirma की शुरुआत के तीन साल बाद उन्होंने नौकरी छोड़ दी। करसन भाई ने अहमदाबाद सबअर्ब में एक छोटी वर्कशॉप में दुकान खोली थी। शुरुआत के दस सालों के अंदर ही Nirma भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाला डिटर्जेंट बन गया। बिक्री बढ़ाने को अपनाई एक अलग तरह की स्ट्रेटजी। Nirma को पूरे देश में पहुंचाने के लिए करसन भाई ने विज्ञापनों और जिंगल्स की भी मदद ली। Nirma ब्रांड को देश भर में प्रसिद्धि दिलाने में सबकी पसंद Nirma जैसे टेलीविजन विज्ञापन का बहुत बड़ा हाथ रहा। Nirma की बिक्री बढ़ाने के लिए करसन भाई ने एक अलग तरह की स्ट्रेटजी का भी सहारा लिया। जब Nirma की मांग बढ़ी तो करसन भाई ने बाजार से प्रोडक्ट के 90 परसेंट स्टॉक वापस ले लिए, लेकिन टीवी पर विज्ञापन जारी रहे। एक महीने तक ग्राहक केवल Nirma को टीवी विज्ञापन में ही देख पाए। जब वह बाजार में इसे खरीदने जाते तो उन्हें कहीं भी ये नहीं मिलता। बम्पर मांग को देखते हुए खुदरा विक्रेताओं ने आपूर्ति के लिए करसन भाई से अनुरोध किया। तब जाकर एक महीने बाद Nirma फिर से मार्केट में दिखने लगा। इस स्ट्रेटजी का असर यह हुआ कि बाजार में आते ही Nirma ने बड़े अंतर से डिटर्जेंट के अन्य ब्रांड्स को पीछे छोड़ दिया। उस साल Nirma भारत में सबसे अधिक बिकने वाला वॉशिंग पाउडर बन गया था। उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया Nirma institute of technology. Karsanbhai Patel ने 1980 के दशक की शुरुआत में पूरे देश का ध्यान खींचने और बाजार में बड़े नामों से आगे निकलने में सफल रहे थे। उन्नीस सौ पचासी तक Nirma वॉशिंग पाउडर देश के कई हिस्सों में सबसे ज़्यादा पॉपुलर हाउस होल्ड डिटर्जेंट्स में शामिल हो चुका था। कंपनी उन्नीस सौ चौरानवे में शेयर बाजार में लिस्ट हुई। उन्नीस सौ निन्यानवे तक Nirma एक बड़ा कंज्यूमर ब्रांड था। उन्नीस सौ पंचानवे में करसन भाई ने अहमदाबाद में Nirma इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की स्थापना की। इसके बाद 2003 में उन्होंने इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट और Nirma university of science and technology की स्थापना भी की। 2007 में Nirma ने अमेरिका की raw material company Cereals Valley Minerals Inc को खरीदा, जिससे Nirma दुनिया के top seven soda ash manufacturer में शामिल हो गई। पटेल और उनके परिवार ने साल 2011 में Nirma को डिलिस्ट कर एक प्राइवेट कंपनी में बदलने का फैसला किया। ग्रुप ओनर्स ने भारी डिस्काउंट पर Nirma के शेयर बायबैक किए। 2014 में ग्रुप ने निम्बोल में एक प्लांट के जरिए सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग शुरू की। 2016 में ग्रुप ने लाफार्ज इंडिया के सीमेंट एसेट्स को 1.4 अरब डॉलर में खरीद लिया।